हेलो ट्रेडर्स, तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा मार्केट Analysis Video. देखते हैं ट्वेंटी एट्थ ऑफ अगस्त यहाँ पे Nifty as well as bank nifty में हम कहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं और उसके पीछे उसका लॉजिक क्या होगा। वीडियो शुरू करने से पहले डिस्कस करेंगे कल हमने आपके साथ यहाँ पे क्या प्लानिंग की थी और मार्केट ने यहाँ पे किस तरह रिएक्ट किया है। कल हमारे लिए काफ़ी ईजी था, ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन के हिसाब से हमें ट्रेड करना था। निफ्टी हो bank nifty हो, दोनों के लिए लेवल्स काफ़ी क्लियर थे। बस हमें ये देखना था कि मार्केट कहाँ पे ओपन हो रहा है और उसके बेसिस पे हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना था। मॉर्निंग में हमें सेलिंग का अपॉर्चुनिटी मिला, काफ़ी अच्छा सेलिंग भी देखने मिला और जो टारगेट है मार्केट वहाँ तक भी यहाँ पे गैप फिलअप का जो पोजीशन है वहाँ तक मार्केट यहाँ पे आराम से हमें फॉल करते हुए दिखाई दिया। उसके बाद ये भी था कि जिस हिसाब से सेलिंग आई है तो अगर मार्केट इस लेवल के ऊपर निकलता है तो डेफिनेटली हमें एक ब्रेकआउट भी देखने मिलेगा, तो वो भी हुआ। लेकिन बीच में पहले मार्केट ने काफ़ी वोलाटाइल मोमेंटम किए, बड़े अप एंड डाउन मोमेंटम करने के बाद जो लेवल था वो ब्रेकआउट देने के बाद मार्केट ने यहाँ पे मोमेंटम दिखाया। तो इसका सिंपल यही मतलब है, आपको लेवल्स के लिए वेट करना है, क्योंकि मार्केट में क्या होता है कि एक बड़ा ग्रीन कैंडल, एक बड़ा रेड कैंडल आपका इमोशंस को ट्रिगर कर लेता है और वहां पे आपको ये लगता है कि मुझसे ये ट्रेंड मिस हो जाएगा और आप बीच में कुछ जाओगे। और जिसने भी ये बड़ा कैंडल देखने के बाद सोचा कि चलो मेरे से ट्रेंड मिस हो रहा है, मार्केट अब ऊपर चला जाएगा, हालांकि ब्रेकआउट का लेवल थोड़ा ऊपर था, अगर थोड़ा अर्ली पोजिशन ये बनाएगा ये सोचते हुए कि दस बीस पॉइंट ज़्यादा मिल जाएंगे प्रॉफिट में, तो उसी के वजह से उसको दस बीस पॉइंट ज़्यादा मिले या ना मिले, लेकिन डेफिनेटली वो तीस चालीस पॉइंट ज़्यादा गवाएगा, क्योंकि मार्केट यहाँ पे काफ़ी अच्छा पहले स्पाइक दिया डाउन साइड एंड उसके बाद ही मार्केट ने यहाँ पे अपर साइड मोमेंटम किया। अब इसके काफ़ी सारे रीजंस है, लेकिन ओवरऑल ओवरऑल जो हमें दिख रहा है इन जनरल, चलिए आगे की बातें करेंगे कि पीछे का तो ठीक है, स्टॉप लॉस हंटिंग के हिसाब से हुआ, प्राइस एक्शन के हिसाब से हुआ, फिबोनाची के हिसाब से हुआ, सारी चीज़ें परफेक्टली बैठ रही थी। उसके बाद आ, हर एक अगर कोई एक्सप्लेनेशन भी पूछता है तो आपको यहाँ पे पता चलना चाहिए कि मार्केट ने यहाँ पे फर्स्ट डाउन साइड मोमेंटम क्यों दिखाया है। तो आप आपका प्राइस एक्शन का थोड़ा नॉलेज है उसको यूज़ करके देखिए, स्टॉप लॉस हंटिंग आता है तो उसके हिसाब से देखिए, या फिर फिबो का अगर आपको नॉलेज है तो वो भी आप यहाँ पे लगा के देख सकते हो। तीनों में सेटिस्फाई करने के बाद ही अपर साइड मोमेंटम आया है, ठीक है। अब चलिए आगे का बात करते हैं। आगे हमें क्या दिख रहा है कि मार्केट रफली यहाँ पे एक डब्ल्यू पैटर्न बनाया, ब्रेकआउट किया, होल्ड करने का ट्राई किया और लास्ट में थोड़ी सी सेलिंग आई है, राइट। तो जिन्होंने ये बॉटम में बाइंग की है, जिसने ये मोमेंटम लाया, डेफिनेटली ये बायर्स रफली फिफ्टी वन थाउजेंड लेवल के आसपास बैठे, तो उन्होंने मोमेंटम लाया, मार्केट को ऊपर लेके सस्टेन करने का ट्राई किया, एंडिंग में थोड़ा सा यहाँ पे सेलिंग आते हुए हमें दिखी है, राइट। अभी ये जो बड़ा रेड कैंडल आपको दिख रहा है जो कि लेवल के नीचे आ चुका है, डेफिनेटली एलटीपी जो होता है लास्ट ट्रेडेड प्राइस, वो जो होता है three o'clock twenty nine minutes and fifty nine seconds, मतलब साढ़े तीन की जस्ट वन सेकेंड पहले मार्केट क्लोज होने तक ये एलटीपी होता है। उसके बाद होता है एडजस्टेड क्लोजिंग प्राइस, जो कि मार्केट क्लोज होने के एक दो चार मिनट बाद, छह मिनट बाद अपडेट हो जाता है। तो उसमें तीन बजे से लेकर साढ़े तीन बजे तक मार्केट ने जो मोमेंटम किया उसके बेसिस पे एक एडजस्टेड प्राइस आती है, जो कि रफली इस, इसी रेंज के आसपास यहाँ तक आ, आने का चांसेस है, रफली fifty one thousand two eighty के आसपास आएगी, क्योंकि अभी just three o'clock and thirty three minutes हो, जिसमें चेक करता हूँ अपडेट हुआ है प्राइस, जी अभी तक नहीं हुआ है, तो जैसे अपडेट हो जाएगा हमें पता चल जाएगा। ओके, हो चुका है ऑलरेडी टू सेवेंटी एट के आसपास आ चुका है। ओके सॉरी, हाँ तो, तो वही है, और आप अप्रोक्सीमेटली इसी जोन के आसपास है, ठीक है। Now moving forward, अब इसके आगे क्या कर सकते हैं, देखिए मार्केट अभी कहाँ पे है, एक छोटे से जोन में है, राइट, ये वाला जोन जिसकी हम बात कर रहे हैं। अब ओवरऑल अगर बड़ा व्यू देखते हो तो मार्केट कुछ इस तरह से पैटर्न बनाते हुए ऊपर चल रहा है, राइट, और इस पैटर्न के हिसाब से मार्केट में आ जानी चाहिए सेलिंग। तो हो सकता है मंथली एक्सपायरी का वीक है, बड़ा मोमेंटम मार्केट दिखा दे या फिर सरप्राइज मोमेंटम करते हुए इस तरह से अपर साइड मोमेंटम भी कर सकता है, लेकिन चांसेस है कि मार्केट नीचे आ जाए। दूसरा इसको सपोर्ट करने के लिए और क्या है, देखिए एक फर्स्ट हमने ये पैटर्न देखा। सेकंड अगर आप देखते हो ऑलमोस्ट लास्ट तीन से चार दिन से, या फिर अगर आप बोलते हो ये वाला जो रेंज है, ये जो डब्ल्यू पैटर्न काफी अच्छा बना था, इसके ब्रेकआउट के बाद यहाँ पे market continuously upper side move कर रहा है। इसका मतलब जो यहाँ पे पुट राइटर्स है, जो पुट सेल करके चल रहे हैं, ऑलमोस्ट वो एवरीडे प्रॉफिट में ही कर रहे हैं। तो इनका अगर स्टॉप लॉस हंट करना है तो मार्केट को बड़ा मोमेंटम दिखाना पड़ेगा, तब भी वो पॉसिबल है, क्योंकि अगर धीरे धीरे नीचे आएगा तो कोई फायदा नहीं होगा। क्यों फायदा नहीं होगा? क्योंकि प्रीमियम पूरा ऑलमोस्ट डीके हो गया, राइट, मंथली एक्सपायरी है तो ऑलरेडी डीके हो चुका है और मार्केट और भी उसमें धीरे धीरे नीचे आएगा तो कोई बात नहीं बनेगी। तो मार्केट को गिरना है तो बड़े बड़े शार्प कैंडल बनाने पड़ेंगे, तभी ये जो पुट राइटर जो डाउनवर्ड लेवल्स के ऊपर बैठे, डेफिनेटली मार्केट इस पुट राइटर को टारगेट नहीं कर सकता इतना जल्दी, लेकिन एटलीस्ट ये दो चार दिन पहले ये जो छोटे छोटा मोमेंटम आया है जिसमें पुट राइटर्स डेफिनेटली बैठे होंगे, लेकिन एक बड़ा कैंडल भी आ गया, अगर मार्केट चार सौ पाँच सौ पॉइंट भी अगर जोर से गिर जाता है तो डेफिनेटली प्रीमियम स्पाइक हो जाएंगे, उनमें उनका स्टॉप लॉस हंटिंग होना शुरू हो सकता है, ठीक है। उसके बाद कंटिन्यूशन भी आ सकता है ट्रेंड में, लेकिन एटलीस्ट वो होना यहाँ पे पॉसिबिलिटी ज्यादा रहेगी। तो हम आगे के जो दो तीन दिन है थोड़ा हम एग्रेसिवली प्लान करेंगे, थोड़े बड़े टारगेट्स के लिए प्लान करेंगे, बस उनका आपको लॉजिक पहले समझना है, तब भी वो ट्रेड करने में वो कॉन्फिडेंस रहेगा, ठीक है। तो पहली चीज ये है कि मार्केट अगर गैप डाउन खुलता है या फिर खुलते गिरना शुरू करता है तो अगर इसके पहले आपने ट्रेड ले लिया, इसके बीच में 51,000 तक आपका फर्स्ट टारगेट आपको मिल सकता है। लेकिन अगर लेट से आपको ट्रेड नहीं मिलता, मार्केट थोड़ा जोर से गिर जाता है, जो कि एक मेरे एक्सपेक्टेशन है कि मार्केट जोर से गिर जाए, उस केस में हम यहाँ पे थोड़ा एग्रेसिव सेलिंग के हिसाब से देखेंगे तो 50,700 भी यहाँ पे मार्केट आराम से अचीव कर सकता है। इवन उसके नीचे के लेवल्स भी यहाँ पे मिल सकते हैं मार्केट में, क्योंकि मार्केट में एक बहुत बड़ा रेड कैंडल बन सकता है। लेकिन जैसे मैं बोल रहा हूँ एग्रेसिव प्लान करेंगे, लेकिन लेवल्स के साथ। अगर लेवल आता है तो ट्रेड प्लान करेंगे, नॉर्मल हमारा स्टॉप लॉस ही होगा, लेकिन टारगेट थोड़ा बड़ा एम करेंगे कि क्योंकि अगर मार्केट चल गया तो काफी अच्छे यहाँ पे प्रॉफिट बन सकता है, ठीक है। सेकेंडली अब चलो ये पैटर्न हो गया, ठीक है सब अभी, लेकिन लेट से अगर मार्केट अपर साइड ब्रेकआउट करता है तो क्या, देखिए हो सकता है मार्केट सरप्राइज मोमेंटम करने के लिए कर सकता है। दूसरा है निफ्टी ऑल टाइम हाई के आसपास है, तो उसको मोमेंटम में लाने के लिए या फिर उसके हाई के ऊपर कुछ मोमेंटम अगर आ जाता है सडन मोमेंटम, तो निफ्टी के साथ bank nifty भी अपसाइड ड्रैग हुआ हो सकता है। उस केस में क्या करेंगे, अगर लेट से मार्केट फ्लैट खुलता है, हल्का गैप अप भी खुलता है और 51,380 का अगर ब्रेकआउट हमें होते हुए दिखेगा तो डेफिनेटली 51,600 का हम यहाँ पे टारगेट रखेंगे। और अगर निफ्टी ने यहाँ पे ऑल टाइम हाई के ऊपर सस्टेन करके काफी अच्छा मोमेंटम करना शुरू कर दिया तो ये भी रैली करते हुए 52,000 का यहाँ तक जा सकता है, क्योंकि ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, हार्डली 600 पॉइंट्स का रेंज है कि 380 मतलब आप 400 पकड़ लो, 400 से अगर 52 जाता है तो हार्डली 600 पॉइंट मूव करना है, which is not that big deal. बड़ा मोमेंटम कब बोलेंगे हम, जब मार्केट हज़ार बारह सौ पॉइंट मूव करता है तो हम बोलेंगे चलो मार्केट ने बड़ा मोमेंटम आज कर दिया, राइट। रफली आप बोल सकते हो टू परसेंट के आसपास मार्केट मार्केट यहाँ पे आपको मूव करते दिखेगा। बट उसके लिए क्या है, फर्स्ट हमें देखना है कि सच में वो मोमेंटम आ रहा है क्या। अगर आता है तो उसके बेसिस पे लेवल्स ट्रिगर होंगे, लेवल्स के साथ हमें सेटअप मिलेगा। बीच में ये जो जोन है इसमें नो ट्रेडिंग जोन है आपका, यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना, यहाँ पे बस आपको वेट एंड वॉच करना है मार्केट कहाँ पे निकलता है। लास्ट में सेलिंग आई है उस हिसाब से तो स्टॉप लॉस हंटिंग के हिसाब से मार्केट कल ऊपर निकलना चाहिए, लेकिन हमेशा एक होता है साइकोलॉजी वाला स्टॉप लॉस और एक होता है नॉर्मल ट्रेडर्स के स्टॉप लॉस। तो मार्केट को ये इंपॉर्टेंट है कि सबसे ज़्यादा लिक्विडिटी कहाँ पे है, सबसे ज़्यादा स्टॉप लॉस कहाँ पे है, तो मार्केट वहाँ पे जाएगा। मार्केट ये नहीं कि चलो यहाँ पे टॉप से सेलिंग आई तो यहाँ पे कुछ स्टॉप लॉस है तो इसको उसी को हंट करेंगे, लेकिन साइकोलॉजिकली हर एक दिन मार्केट यहाँ पे खुला, अपर साइड जाके क्लोज, यहाँ पे खुला ऑलमोस्ट फ्लैट क्लोज, यहाँ पे ऑलमोस्ट अपर जाके अपर साइड, आज भी ऑलमोस्ट अपर साइड, तो थोड़ा थोड़ा क्यों ना हो मार्केट ऊपर की तरफ ही बढ़ रहा है। और जो पुट राइटर्स है ये अच्छा खासा प्रॉफिट कमा रहे हैं, कॉल राइटर्स भले कमाए या ना कमाए, ठीक है। तो उसके बेसिस पे डेफिनेटली यहाँ पे पुट राइटर्स ट्रैप हो सकते हैं, साइकोलॉजिकली उनका यहाँ पे बहुत बड़ा स्टॉप लॉस लग सकता है और एक बहुत बड़े बड़े रेड कैंडल भी बनते हुए दिख सकते हैं। लेकिन ये बस ऐसा नहीं कि कल मार्केट खुल गया चलो सेलिंग कर लेते क्योंकि लग रहा है बड़ा मार्केट गिरेगा। मार्केट अगर गिरना है तो बड़ा गिरने वाला है, तो चांस भी देगा, वक्त भी लेगा, उसमें हमें चांस मिल जाएगा ट्रेड लेने के लिए। लेट से फर्स्ट मोमेंटम भी अगर मिस हो गया, हो सकता है थोड़ा रिट्रेस करे, होल्ड करे, फिर सेकंड जो मोमेंटम आएगा वहां पे तो एटलीस्ट हम यहाँ पे डेफिनेटली अटेम्प्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो क्लियरिटी आ जाएगी, ऐसा नहीं कि मार्केट एक ही मिनट के अंदर 600 पॉइंट गिरेगा फिर कुछ हिलेगा नहीं, ऐसा तो पॉसिबल है नहीं, तो मार्केट डेफिनेटली चांस देगा। चलिए बहुत हो गया निफ्टी के, bank nifty के बारे में, आप थोड़ा निफ्टी के बारे में बात करते हैं। bank nifty में वक्त क्यों लिया, क्योंकि कल यहाँ पे उसकी मंथली एक्सपायरी है, तो डेफिनेटली काफी लोगों का फोकस होगा, तो एक्शन प्लान यहाँ पे हमेशा फिक्स होना चाहिए। अब सेकंड देखिए निफ्टी में, अब निफ्टी में क्या हुआ है, अपर साइड गया, होल्ड किया, यहाँ पे थोड़ा फॉल्स ब्रेकआउट का ट्राई किया, फिर डब्ल्यू पैटर्न बना के इसने ब्रेकआउट करने का ट्राई किया। अब इसने ऑल टाइम हाई से हार्डली टेन पॉइंट छोड़ दिया। अब ये टेन पॉइंट्स के लिए क्यों छोड़ा मार्केट ने एग्जैक्टली पता नहीं, at least all time high touch होना जाना चाहिए था, लेकिन टॉप से हमें double like sorry M pattern बनाते हुए मार्केट गिरते हुए दिख रहा है। तो यहाँ पे निफ्टी में कल गैप अप खुला तो बहुत अच्छा हो जाएगा, क्योंकि गैप अप खुलेगा तो ये जो सब लोग यहाँ पे एम पैटर्न देखते हुए सेल करके गए हैं, या फिर लास्ट में जो सेलिंग आई है इसको देखते हुए जो सेल करके गए हैं, या फिर मे बी ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन, एक रिटेस्ट के बाद जो ब्रेकडाउन होने का ट्राई किया मार्केट ने, ये जो देख के गए हैं सभी के स्टॉप लॉस ऑलमोस्ट यहीं पे होंगे। और एक साइकोलॉजिकल भी है, ऑल टाइम हाई के आसपास है, तो मार्केट यहाँ से फॉल कर सकता है, क्योंकि काफी अच्छा रैली करते हुए निफ्टी ऊपर आ रहा है, राइट। तो उस केस में अगर गैप अप खुलता है तो डेफिनेटली ब्रेकआउट आएगा, और ब्रेकआउट कितना आएगा एग्जैक्टली नहीं बोल सकते, क्योंकि ऑल टाइम हाई के ऊपर resistance as such find out करना थोड़ा मुश्किल होता है। लेकिन 160 से लेके 180 ये जो जोन है 25,160 टू 180, ये हमारे लिए टारगेट हो सकता है Nifty on the higher side, ठीक है। दूसरा निफ्टी के हिसाब से अगर आप देखते हो, निफ्टी में भी सेम चीज़ है जो bank nifty में हमने देखी थी। एक, एक फेज हो रहा था जब मार्केट कहीं मूव नहीं कर रहा था, उसके बाद एक मोमेंटम आया, अपर साइड गया, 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 अपर साइड, तो ऑलमोस्ट एवरी डे यहाँ पे जो पुट राइटर्स है काफी अच्छा ऑप्शन सेलिंग करके कमा रहे हैं, राइट। तो हो सकता है, जैसे मैंने बोला, हो सकता है अगर उनको ट्रैप करने के लिए मार्केट आता है, आज आए कल आए परसों आए, डजेंट मैटर, लेकिन अगर आता है तो डेफिनेटली यहाँ पे बड़े बड़े रेड कैंडल्स आपको बनते हुए दिखेंगे। अगर बहुत बड़े रेड कैंडल बनते हैं, इसका मतलब ये नहीं कि मार्केट का ऑल टाइम हाई हो चुका है, इसके ऊपर अभी मार्केट जाएगा नहीं। अगर बड़े रेड कैंडल बनते तो मार्केट शॉर्ट टर्म के लिए इनको हंट करेगा, गिरेगा और मे बी नेक्स्ट एक्सपायरी तक फिर से ये ऑल टाइम हाई को ब्रेक करते हुए ऊपर चला जाएगा, ठीक है। अगर धीरे धीरे गिरेगा तो बात अलग है, उस केस में मे बी मार्केट यहाँ पे एम पैटर्न बना दे, लेकिन अगर मार्केट यहाँ पे बड़ा रेड कैंडल बनाता है तो इंट्राडे के लिए काफी अच्छा है। लेकिन शॉर्ट टर्म के लिए आप ये मत सोचिए कि चलो मार्केट अब गिरने ही वाला है। मार्केट अगर बहुत बड़ा सेलिंग करता है तो ये बस आपका माइंड चेंज करने के लिए मार्केट आफ्टर सम टाइम फिर से यहाँ पे ऊपर आएगा। जो अगर वैसा होता है तो हम प्रैक्टिकली भी उसको होते हुए देखेंगे, ठीक है। तो अभी जो होने वाला है उसके बारे में बात नहीं करेंगे, कल जो हो सकता है उसके बारे में बात करेंगे। यहाँ पे देखिए दो ट्रेंड लाइन से, ये वाला फर्स्ट है, ये वाला सेकंड है। तो जो सेकंड ट्रेंड लाइन है, जो दो नंबर का ट्रेंड लाइन है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। इसके ब्रेकडाउन के बाद ही हमें कुछ यहाँ पे सेलिंग एक्टिविटी देखने मिल सकती है। तो कल के लिए इंपॉर्टेंट क्या है कि मार्केट अगर 24,950 के नीचे ब्रेकडाउन करते हुए दिखेगा, उसी केस में हम यहाँ पे सेलिंग का व्यू रखेंगे। उसके पहले थोड़ा अगर ब्रेकडाउन होता है तो ये ट्रेंड लाइन में भी एक फॉल्स ब्रेकडाउन हो या फिर मार्केट इसी का सपोर्ट लेते इस तरह से ऊपर चला जाए, तो निफ्टी में एटलीस्ट डायरेक्टली सेलिंग नहीं करेंगे। ओनली वन रीजन, क्योंकि वहाँ पे ऑल टाइम हाई का लेवल है। हो सकता है सिर्फ थोड़ा साइकोलॉजी चेंज करे मार्केट इस तरह से ऊपर चला जाए, मे बी और उसको दो चार स्टॉप लॉस चाहिए लोगों के करने को, तो कल गैप अप खुल के ही हो सकता है। लेकिन अगर ऑपरेटर को लगता है, बड़ा फंड को लगता है कि चलो थोड़ा और यहाँ पे ट्रैपिंग की जाए, तो वो भी हो सकती है। तो वो भी हमें सिंपल याद रखना है, जब तक 950 के नीचे जाता नहीं है सेलिंग एक्टिवेट मत कीजिए, उसके ऊपर बाइंग कीजिए या फिर ये साइडवेज मोमेंटम के लिए आप ट्रेड ना कीजिए, क्योंकि यह एक्सपायरी bank nifty का है। हो सकता है कि bank nifty को पूरा एक दिन और एक साइडवेज करके लेके जाए एंड निफ्टी के एक्सपायरी के दिन बड़ा मोमेंटम आ जाए। तो लास्ट के भी दो तीन बा-, दिन बाकी है हफ्ते के, हो सकता है एक वन साइडेड काफी अच्छा मोमेंटम मिल जाए। फिर निफ्टी का हमने एक्सपेक्ट किया था बहुत अच्छा मोमेंटम आया, सेम लगभग ऐसा ही हमें निफ्टी या bank nifty में देखने मिल सकता है। अगर दोनों में नहीं मिला तो लास्ट ऑप्शन सेंसेक्स बच जाएगा, जिसके ऊपर मेरा ज़्यादा भरोसा नहीं है, बट फिर भी देखेंगे जिस तरह मार्केट मोमेंटम करता है उसी के हिसाब से हमें खुद को एडजस्ट करना होता है, ठीक है। I hope you got the point. Video अच्छा लगता है तो make sure to like it and subscribe करना मत भूलिए अगर आप नए व्यूअर हो, शेयर करना मत भूलिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.